नमस्कार मित्रों पिछले वीडियो में हमने समझा कि किस प्रकार से हाइपोगलाइसीमिया डियाविटीज के उप्चार के दौरान आने वाली प्रमुग बाधा है और यही हमको डियाविटीज के एग्रिसीव मेनेजमेंट को राप्त करने से रोगती है अधिकांश एंटी डियाविटिक एजेंट्स को देते समय हमें जिस प्रमुग परिशानी का सामना करना पड़ता है उसमें से एक है हाइपोगलाइसीमिया तो इसके विशें में हम समझते हैं कि यदि किसी व्यक्तिको हाइपोगलाइसीमिया हो रहा है ट्रीट्मेंट के दौरान तो हम उससे किस प्रकार से अप उसके ट्रीट्मेंट में अपेक्षित परिवर्तन लाएं यहां चर्चा हम एक इस स्टडी के मार्ण से करते हैं एक एल्डर्ली फीमेल जोकी आठ वर्शों से डियाबिटिक हैं ओवीज वेश सर्कंफिरेंस ज्यादा होना प्तलब सेंड्रली ओवीज बेश्टिप्रेशों भी ज्यादा है एकन्थोसिस निगरिखिंस का प्रेजेंट होना अर्था इंसुन रिजिस्टेंस हैं इनके फास्टिंग पीपी वैल्यूस 157 तुट्वेटिफ़ेंटिफ़ेंगे और इस वक्त यह हैं ट्रिपल ड्रग थ्रैपी पे हैं अब प्रशनी आता है कि कंट्रूल प्राप्त करने के लिए हम क्या करें एक आप्शन तो हमेशा तयार है इंसुन थ्रैपी का लेकिन सोचा यह गया कि क्या कोई और एंटी डियाविटिक एजेंट है जो इनमें यूज किया जा सके तो पाया यह गया कि अगर हम एक DPP-4 इनिवेटर एड़ करते हैं तो शायद हम उसमें कुछ लाप दे सकें तो इनमें 20 मिलिग्राम टैनलिग लिप्टिन एड़ किया गया जब 10 डेस के बाद 20 मिलिग्राम टैनलिग लिप्टिन और प्लीएस तीनों ड्रुक्स के साथ देखा गया तो 157, 225 जो ब्लड ग्लुकोज लेविल था वो घट गया 127, 171 आ गया बुरा नहीं है चलो कुछ दिन इंतिजार करते हैं क्योंकि हमें जानते हैं कि जैसे जैसे मेडिसिंस का ग्लुकोज लेविल कम होता है वैसे वैसे मेडिसिंस का एफेक्ट बढ़ता है एक और भी तक्ष्या में जान में रखना है कि DPP-4 एनिमिटर्स वो भी क्रमशा धीरे धीरे उनका प्रभाव बढ़ता जाता है और पीक एफेक्ट आने में 4-6 सब्ता 4-6 बीक्स तक लग जाते हैं तो इस प्रकार से जब हमने इनको सेम ट्रीटमेंट कॉंटिन्यू किया इस उमीद में की ग्लुकोज लेविल कम होने से दवाओं का प्रभाव बढ़ेगा बढ़ेगा तो शायद यह बहतर स्थिती में हो और यह देखा भी कि कुछ दिनों बाद यह एकदम से 72 मिलिग्राम परसेंट ब्लुकोज लेविल के साथ में यह प्रेजेंट की जब उनको जर्मिलाइज बीकनेस घबराहट हाइट हाइपोग्लाइसीमे की फीचर साने लग अब प्रश्ट क्या हुटता है कि यह चार मेडिसिंस ले रही है ग्लिविन क्लमाइट, मेटफॉर्मिन और पायडियों यह तीन दवाएं तो यह पहले से ले रही थी हमने टैनलिगलिप्टिन और एड़ की थी तो अब हम इसमें क्या करें ग्लिविन क्लमाइट की डोस रि हाईपगलाइसीमिक टेंडेंसी सबसे ज़यादा है, इसको हम रिप्लेश कर दें ग्लिविन और परायडियों से जो कम पेटिवली हाईपगलाइसीमिया जिससे मार्ड़ रहता है, तो अब इन चारों में हमारे का आप्शंस हैं, यह हम क्या करें? वास्ताम में हमें इसमें Glevin Clamide को कम करना है डोस को हमें एक सल्फिलियूरिया से दूसरे सल्फिलियूरिया से में जाना यह लाग कारे तो हो सकता है लेकिन हाइपोगलाइसीमिया जब इतना सिग्निफिकेंट हुआ है तो उसमें हम कोई विशेश लाग कराप्त करें यह जानते हुए हमने Glevin Clamide की डोस को कम करने का प्लान बनाया अब यहां यह समझना है कि जो हाइट्रोजनिक हाइपोगलाइसीमिया है मतलब हाइपोगलाइसीमिया जो किसी मेडिसिन के प्रभाव से उत्पन हुआ है वह किससे होता है बास तो में एक एवल दो ही मेडिसिन से ऐसी है जो कि हाइपोगलाइसीमिया कर सकती है या तो जो हमने बाहर से इंसुलिन अगर हम इस्तिमाल करें तो एक इंसुलिन एक एजिंट है जो कि हाइपोगलाइसीमिया कर सकता है और दूसरा जो अंदर से insulin निकाल रही है जो drugs जो insulin secretion बढ़ा रही है कौन-कौन सी? सल्फनिल्यूरिया और megalitonides तो चाहे exogenous insulin हो चाहे endogenous insulin हो insulin के करण से यह hypoglycemia होता है किसी भी अन्य दवा से नहीं होता तो हमें यह तीन drugs याद रखनी है insulin, सल्फनिल्यूरिया और megalitonides यही दवा hypoglycemia कर सकती है तो इसलिए जब कभी भी हमारा patient को यह hypoglycemia लेके आए हमें इसकी doses को देखना है medicines को देखना है और उनमें reduction इनहीं तीन दवाओं में करना है insulin sensitizer में reduction नहीं करना metformin से hypoglycemia नहीं होता हाइगलोडियों से hypoglycemia नहीं होता DPP-4 inhibitor से hypoglycemia नहीं होता आप कहेंगे यहाँ पर तो टैनलिकलिप्टिन दी उसके बाद hypoglycemia हुआ फिर भी hypoglycemia टैनलिकलिप्टिन से नहीं हुआ टैनलिकलिप्टिन ने insulin की sensitivity बढ़ा दी तो जो insulin अभी तक हमारी सल्फलिन यूडिया गलिमिन कलमाइड देने से रिलीज हो रही थी वो insulin अभी तक काम कर रही थी अब टैनलिकलिप्टिन देने के बाद उसका प्रभाव बढ़ गया तो टैनलिकलिप्टिन ने एक precipitating factor हो सकता है यह लेकिन बास्तिक हाइपोग्लाइसीमिया तो गलिमिन कलमाइड के कांड से हुआ तो जब कभी भी ऐसा हो तो हम डोस हमेशा सल्फलिन यूडिया मेगलेटिन या insulin इनहीं की घटाएंगे किसी insulin sensitizer के लिए तो देखते हैं मनुओं की इसमें क्या हुआ यह जो गलिमिन कलमाइड, मेटफॉर्मिन, टेनलिगलिप्टिन यह लेते हुए जो पिशिंट हमाई सामने आएं तो इनमें हमने गलिमिन कलमाइड की डोस को 15 मिलिग्राम रेडियूस किया जिससे की गलुकोज लेविल अगली बार ठीक मिला और कुछ समय बाद हमने देखा कि यह हमारा नियर नॉर्मल लेविल पे आ गया यह इसलिए भी क्योंकि लुकोज लेविल कम होने से सेंस्टिविटी बढ़ी और टेनलिगलिप्टिन का रेस्पॉंस भी समय के साथ बढ़ता गया अब काडियक प्रॉब्लम है तो एक विचार मन में आया कि पेशेंट तो काफी ठीक हो गया लेकिन क्या हम इसमें SGLT2 इनिविटर्स को एड़ ना करें ओभी जिन्दी बीजवल है वेट लॉस में भी हल्प करेगा CHF है तो CHF में भी हम जानते कि SGLT2 इनिविटर्स लाब देते हैं क्योंकि उनका एस्सियेटड थोड़ा आफ्टर लोड और प्री लोड कम करते हैं लाजमा वॉल्यूम कम करके और जो हाइपोलेट्रीमिया जो ग्लुकोज लॉस बढ़ाकर उन से तो इस प्रकार से फिर है प्लान किया गया अब जब पेशिट बेटर इस्थिती में है हम SGLT2 इनिविटर्स भी इसको एड़ करते तो रेमोगल फ्लोजिन 100 मिल ग्राम ट्वाइस अडे इस पेशिट को एड़ किया गया अब देखिए वह पेशिट जब यह ट्रिपल ड्रग थ्रैपी पे था पाइब लूडियोन पहले ही विट्रॉप करन दी थी CHF होने के कारण इस ट्रिपल ड्रग थ्रैपी पे ग्लुकोज लेविल स्थीक थे अब हमने रेमोगल फ्लोजिन एड़ किया देखिए बड़ी समझदारी से यहाँ पे जब पेशिट का ग्लुकोज लेविल ठीक है और हम एक मेडिसिन एड़ कर रही है तो वो फिर हैपो में चला जाएगा तो यहाँ प्रिकॉश नरवी पहले से ही हमने ग्लिमिन क्लमाइड जो 15 एमजी थी उसको घटाके ग्लिमिन क्लमाइड 10 एमजी कर दिया तो ग्लिमिन क्लमाइड जो हाइको ग्लैसिमे करती उसको डोस को कम करके हमने रेमोगलिम्फलोजन एड़ किया और फिर देखा कुछ समय बाद 10 दिन बाद अरे वाह यह तो लोर रेंज में है बहुत अच्छा लेकिन फिर पिशिंट यह हाइपो में जा सकता है चलिए ग्लिमिन क्लमाइड की डोस को और कम कर दी और फिर पिशिंट को हमने 10 दिन बाद जब बुलाया तो देखा अभी भी बहुत अच्छा क्लमाइड की डोस को और कम किया लेमोगी फ्लोजिन का भी असर और बढ़ता जा रहा है ग्लुकोज लेविल कम होने से टैनलिक लिप्तिन भी अपने पीक एफेक्ट पर आ चुकी है और हमने दिखा लिए उसकी ग्लुकोज लेविल तब भी कंट्रोल है हमने ग्लिमिन क्लम को एड़ करके हमने बेटर ग्लाइसमिक कंट्रोल भी प्राप्त किया और ग्लिमिन क्लमाइड को भी हम हटा सके इस पेशेंट में तो इस पेशेंट में क्या सीखा कि पहला लेसन हाइपोग्लाइसीमिया केवल और केवल इंसुलिन के कारब से होता है चाह वो एक्जोजेनस इंसुलिन हो चाह एंडोजेनस इंसुलिन के इंसुलिन सीक्रिटोगोग्स हो जैसे सल्फलिंजियूरिया और मेटफॉर्मिल दूसरे चीड जो हमारी मेडिसिन्स हैं इंसुलिन सेंसिटाइजर या और तरह के एजेंट्स एड्जूएंट्स यह सभी ड्रग्स ग्लुकोस लेविल कम करती हैं उससे इंसुलिन सेंस्टिविटी बढ़ा सकती है तो इंसुलिन सेंस्टिविटी बढ़ जाने से इंसुलिन जो एंडोजेनस इंसुलिन के सीक्रिटोगोग्स स्क्रिनूडिया या मेडियोटनाइट्स उनकी एफिकेसी बढ़ जाएगी इसलिए उनसे ह हाइपोगलाइसीमिय को precipitate कर सकते हैं लेकिन by itself they don't cause हाइपोगलाइसीमिय तो ऐसे में अगर हाइपोगलाइसीमिय होता है तो हमें इंसुलिन की ही डोस कम करनी है सल्फॉलिन उरिया या मेगलेदिराइट की डोस कम करनी है जैसे DPP-4 इनिविटर एड़ कर रहे हैं, SGLT-2 इनिविटर एड़ कर रहे हैं, तो पहले से ही हम उस पेशिंट की जो इंसुलिन या सिल्फिनियूरिया की डोस को कम कर लें, जिससे की वो पेशिंट हाइपोग्लाइसीमिय में ना जाए. तो मित्रों, यदि हम डाइवडीज के ट्रीटमेंट के दौरान और हाइपोग्लाइसीमिया को बचा सकते हैं, उसको होने से रोग सकते हैं, होने एक बाद उसको एफेक्टिवली ट्रीट कर लेते हैं, तो यही हमारे ट्रीटमेंट की सफलता का प्रमुख बिल्दू है. किसी भी पेशिंट को एक बार हाइपोग्लाइसीमिया हुआ, उसके मन में इतना भह बैण जाता है, कि बाद में वो टाइट ग्लाइसीमिक कंट्रोल में आने से बचना चाहता है. वो कहता है, मुझे नहीं चाहिए टाइट ग्लाइसीमिक कंट्रोल यह तो मेरे लिए बहुत प्रॉब्लेमेटिक हो सकता है, जान लेगा हो सकता है. तो इस प्रकार से हमको पहले से हाइपोग्लाइसीमिया से बचाओ का प्रयात्म अगर हम करके चड़ेंगे, तो हम अपने पेशन के साथ एक बेहतर तालमेद उसकी डाइप्टीज मिलेजमिन्ट में इस्थापिद कर सकेंगे, बिना उसको कोई हानी पहुँचाए हुए. धन्यवाद.